नमस्कार, आप देख रहे हैं Maha Khabar. हम सब जान रहे हैं कि देश में जो स्थिति है, महामारी की स्थिति है, तमाम जगहों पे परेशानियां हैं, पूरा देश कोरोना की मार से दोहरा हुआ जा रहा है। हम सब इस स्थिति को पिछले एक सालों से झेल रहे हैं। अभी जो कोरोना का स्ट्रोम बताया जा रहा है, अभी जो कोरोना वापस आया है वो बहुत ख़तरनाक है। ये सभी लोग कह रहे हैं, डॉक्टर कह रहे हैं, वैज्ञानिक कह रहे हैं, तमाम लोग जो कोरोना को पढ़ रहे हैं, जो कोरोना को जानते हैं, वो तमाम लोग एहतियातन एहतियात बरतने की सबसे अपील कर रहे हैं। हम भी आपसे अपील करते हैं कि आप अपने घरों में रहें, बिना मास्क के घर से बाहर न निकलें। जो भी सरकार के द्वारा गाइडलाइन बताए जा रहे हैं उसको फॉलो करें। लेकिन साथ साथ हम ये भी चाहते हैं कि आप तक देश की सच्ची तस्वीर पहुंचती रहे। इसके लिए हम हमेशा कोशिश करते हैं हम हमेशा कोशिश करते हैं कि आपको वो तस्वीरें भी दिखाएं जो भोपू मीडिया नहीं दिखाएगा, जो कोरोना के सच को आप तक नहीं पहुंचाता है। हम कोशिश करते हैं कि आप तक वो खबरें पहुंचाएं। हम मौजूद हैं अभी आ, कुंडली के shamshan ghat में, जहां कोरोना के पेशेंट सबसे ज़्यादा लाए जा रहे हैं। हमने जब दूसरी तरफ ये देखिए, लकड़ियां ढो के शवों को अंतिम संस्कार के लिए ले जाया जा रहा है। हमने जब यहाँ जो सुनील शर्मा हैं, जो महापात्रा हैं, उनसे बात करने की कोशिश की तो उन्होंने कहा कि कोरोना महामारी बढ़ तो ज़रूर गई है, उसकी परेशानी से पूरा देश परेशान है। हमारे यहाँ भी शवों का बोझ बढ़ा है। पहले जो शव हमारे यहाँ कैपेसिटी पंद्रह शवों के संस्कार की थी, अब वो कैपेसिटी बढ़कर तीस चालीस हो गई है। बड़ा दर्द भरे लहजे में उन्होंने कहा कि अब तो कुछ वेटिंग पर भी है, कुछ शवें कुछ अस्पताल से शव के लिए भी कहा जा रहा है कि अभी शव आपके यहाँ जाएगा, शव वेटिंग में है। आप समझिए कितनी दर्दनाक स्थिति है देश की, कितनी विचलित कर देने वाली स्थिति है देश की, जहाँ शवों को जलाने के लिए लाइन लगानी पड़ रही है। मैं अपने पीछे दिनेश जी को कहूँगा दिखाएं, ये जो एम्बुलेंस गाड़ी देख रहे हैं आप, उसमें एक अभी भी यहाँ कोरोना के पेशेंट हैं और लगातार पी पी ई किट पहन करके अस्पताल के लोग यहाँ मौजूद हैं। हमने आप उनसे भी बात करने की कोशिश की थी, उन्होंने कहा कि हम पटपड़गंज मैक्स से आए हैं और हम उस बॉडी के साथ आए हैं, उस एम्बुलेंस के साथ आए हैं और संस्कार जब हो जाएगा तब हम यहाँ से चले जाएंगे। लगातार संस्कार के लिए जो शव आ रहे हैं उनकी तादाद बढ़ रही है, देश में कोरोना की तादाद बढ़ रही है। आप तमाम लोगों से आग्रह है कि घर में रहें, घर से बाहर ना निकलें, सरकार की जो गाइडलाइन है उसको फॉलो करें, बने रहें Maha Khabar के साथ। मैं सुधाकर सिंह, धन्यवाद।